Good morning students, welcome to my channel Vidyarthi Sahyog. प्यारे बच्चों, आज मैं आप लोगों के समक्ष आठवीं कक्षा के एक कविता के साथ प्रस्तुत हुई हूँ। इस कविता के नाम है पहली बूंद और कविता के कवि है गोपाल कृष्ण कौल। ये जो कविता है, इस कविता में वर्षा के कारण धरती और आकाश में बनने वाले सौंदर्य का वर्णन किया गया है। ठीक है, इस कविता में वर्षा के कारण धरती, वर्षा मतलब बारिश और धरती मतलब पृथ्वी, आकाश तो आप लोगों को पता ही है। तो वर्षा के कारण मतलब बारिश के कारण धरती और आकाश में जो सौंदर्य होता है उसका वर्णन किया गया है। जब आकाश से बूंदें गिरती है, बूंदें मतलब क्या है, बारिश की बूंदें। जब आकाश से बूंदें गिरती हैं तो सूखी धरती को नया जीवन प्राप्त होता है। ठीक है, क्या होता है, धरती प्यासा रहता है और जब धरती प्यासा रहता है तो आकाश से जो बूंदें गिरती हैं उससे क्या होता है, धरती को नया जीवन प्राप्त होता है और धरती उर्वरा बन जाती है। उससे क्या होता है, धरती से बीज से क्या हो जाता है, पेड़ प्रस्फुटित होते हैं, नए नए पेड़ पौधे उगते हैं और हरियाली छा जाती है। जब बहुत सारी पेड़ पौधे होते हैं, बहुत सारी पौधे होने से क्या हो जाता है, चारों ओर हरियाली मतलब हरा हरा, ठीक है, हरियाली छा जाती है। वर्षा की पहली बूंद गिरते ही मानो बूढ़ी धरती शस्य श्यामला बनने के लिए फिर से ललचा उठती है। मतलब जब बारिश होती है और बारिश की जो जब बूंद गिरते हैं धरती पर, तब क्या हो जाता है, धरती साफ सुथरा बनकर शस्य श्यामला बन जाते हैं। मतलब बिना पानी के धरती पे जो पेड़ पौधे थे धरती के ऊपर, वो क्या हो जाता है, मलिन हो जाता है, मैला हो जाता है। लेकिन जब बारिश गिरती है, बारिश की बूंदें उसे क्या करती है, साफ सुथरा और शस्य श्यामला बनने के लिए फिर से ललचा उठती है। ललचाना मतलब एक काम को करने की जो इच्छा होती है वो इच्छा जागरूक होता है, जागृत होता है। किसी काम को करने की जो इच्छा वो जागृत होती है। तो अब हम कविता की तरफ बढ़ते हैं। पहली बूंद। वह पावस का प्रथम दिवस जब पहली बूंद धरा पर आई। पावस मतलब वर्षा ऋतु। पहली बूंद धरा पर आई मतलब बारिश की जो पहली बूंद वो क्या हुआ, धरती मतलब पृथ्वी पर जब गिरी।
और किस दिन गिरी? पावस का प्रथम दिवस मतलब वर्षा ऋतु के प्रथम दिन जब बारिश की बूंद कहाँ पर गिरी? धरती पर गिरी। अंकुर फूट पड़ा धरती से नवजीवन को ले अंगराई। अंकुर फूट पड़ा धरती से मतलब जब धरती पर पानी गिरी तो उसमें क्या हो गया? अंकुर फूट पड़ा। अंकुर मतलब बीज बीज में से पौधे निकलने लगे और नवजीवन को ले अंगड़ाई। अंकुर फूट कर उसमें से पौधा निकलने की जो प्रक्रिया है उसे नवजीवन का, नवजीवन के साथ तुलना किया गया है। इसके बाद धरती के सूखे अधरों पर गिरी बूंद अमृत सी आकर। धरती मतलब पृथ्वी, हमने पहले भी बताया है आपको। सूखे मतलब एकदम सूखा पड़ना, पानी ना होना। अधरों पर अधरों पर मतलब क्या है? होठ। अधर मतलब होठ। गिरी बूंद अमृत से आकर, बोला है कि धरती की सूखे होठ पर ये जो वर्षा की बूंदें हैं वो जब गिरी तो क्या हो गया? अमृत बनकर गिरा। वसुंधरा की रोमावली सी हरी धूप पुल की मुस्काई। वसुंधरा मतलब इसका मतलब भी धरती होता है और रोमावली की मतलब क्या है? रोमी की पंक्ति, रोमों की पंक्ति। हरी धूप पुल की मुस्काई मतलब दुर्बा, मतलब दुर्बा घास है ये जो पूजा में लगता है। पहली बूंद धरा पर आई, ठीक है। पृथ्वी पर जब पहली बूंद गिरी तो क्या हो गया? रोमों की पंक्ति हरी धूप पुल की मुस्काई, ठीक है। ये जो दुर्बा घास है वो हंसकर मुस्कुराई, मतलब वो खुश हो गई। आसमान में उड़ता सागर लगा बिजलियों के स्वर्णिम पर, ठीक है। आसमान में उड़ता सागर, आसमान मतलब क्या है? आसमान मतलब आकाश। उड़ता सागर, आसमान में सागर उड़ता है मतलब बादल जो इधर से उधर घूमते रहते हैं उसे उड़ता सागर कहा है। लगा बिजलियों के स्वर्णिम पर, स्वर्णिम मतलब सुनहरे, गोल्डन। लगा बिजलियों के स्वर्णिम पर मतलब आसमान में जो बादल थे वो बिजलियों के, मतलब बिजलियाँ जब कड़कती है तो क्या हो जाता है, उसे सुनहरे रंग का दिखाई देते हैं, सुनहरी रंग के होते हैं। तो वही बताया है कवि ने कि आसमान में जब बादल उड़ता मतलब उड़ते उड़ते गया तो बिजलियाँ कड़कने लगी, वो भी सुनहरे रंग के बिजलियाँ। बजा नगाड़े जगा रहे हैं बादल धरती की तरुणाई। जब क्या हो जाता है, बादल गरजते हैं तो उसे नगाड़े के साथ तुलना किया है। नगाड़ा मतलब हम जब आसामीज लोग जब हमारे नामघर में क्या करते हैं, नाम कीर्तन करते हैं तो उसके साथ एक वाद्य बजता है, उसे क्या कहा गया है, नगाड़ा। ठीक है, तो उसी तरह जो अन्य जाति हैं, हमारे अन्य जाति प्रजाति है, उन लोगों में भी नगाड़ा का व्यवहार होता है। तो बोला है कि आसमान में जो बादल उड़ता है और जब बिजलियाँ कड़कती है तो उसकी जो आवाज़ है उसे नगाड़े के साथ तुलना की गई है। तरुणाई, बादल धरती की तरुणाई मतलब धरती को क्या, तरुण मतलब जवान, धरती को क्या बारिश की बूंदों से क्या बना देते हैं, जवान बना देते हैं। पहली बूंद धरा पर आई, मतलब ये इसका मतलब यही है कि बारिश की पहली बूंद जब गिरती है तो आसमान में बादल सागर बन के उड़ता है और बिजलियाँ सुनहरे रंग के रंग में रूप धरकर गरजते हैं और नगाड़े जैसे बजते हैं। और जब ये पानी गिरता है तो पृथ्वी क्या हो जाता है, पृथ्वी जवान होने लगती है। नील नयनों सा यह अंबर, ठीक है, अंबर मतलब भी आकाश। इसमें हमें पर्या पर्यायवाची बहुत सारा मिला, जैसे कितना मिला, आसमान, अंबर, ठीक है, आकाश, आकाश का पर्यायवाची हमें यहाँ मिल गया अंबर और आसमान। ठीक है, नीले नयनों सा यह अंबर, ये जो आकाश है, ये जो आसमान है, उसे नील नयन बोला है। नील नयन मतलब नीली आंखें। काली पुतली सी ये जलधर, और ये जो आकाश में बादल है उसे काला पुतला के रूप में उसे तुलना की गई है। मतलब काला पुतला, जब बादल गरजते हैं बारिश होने से पहले क्या हो जाता है, बादल काला हो जाता है, तो इस बादल को काली पुतली से तुलना की गई है। करुणा विगलित अश्रु बहाकर धरती की चिर प्यास बुझाई। ये जो धरती पर जो जब बारिश गिरती है और आकाश से जब बादल उड़कर गिरती है तो उसे क्या कहा गया है, करुणा विगलित अश्रु। मतलब जब हमें किसी बात से दुख पहुंचता है या किसी बात से हम व्यथित होते हैं तो हमारे आंखों से अश्रु निकलते हैं। तो उसी तरह बोला है कि धरती भी अपनी व्यथा के कारण रो रही है और ये रोना ही वर्षा होकर क्या हो जाता है, धरती की जो प्यास है वो बुझाती है। बूढ़ी धरती शस्य श्यामला बनने को फिर से ललचाई, पहली बूंद धरा पर आई। क्या हो गया है, धरती बिना पानी के बूढ़ी हो गई है। उसमें जब पानी गिरा, वर्षा का पहली बूंद गिरा तो क्या हो गया, फिर से ये जवान होने के लिए ललचाई, जवान होने को उसे मन किया। कब किया? जब धरा पर पहली बूंद बारिश की गिरा। तो बच्चों, ये बहुत बढ़िया कविता है और मुझे तो पढ़ के बहुत मज़ा आया। आप लोगों को भी बहुत मज़ा आया होगा। पढ़ने के बाद आप लोगों को भी बहुत मज़ा आएगा। आप लोग पढ़ के देखिए। उसके बाद अगर आप लोगों को ये कविता अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो आप लोगों को सारा नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और मैं जब नया वीडियो दूंगी तो आप लोगों को इसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। धन्यवाद।